हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। कैसे हो आप सब? Welcome to Priti's kitchen. आज मैं आपके साथ ये पीली वाली मोगर दाल रहती है ना, उससे तीन तरह की रेसिपी शेयर करने जाने वाली हूँ। इसको सबसे पहले मैंने भिगो दिया था। आपको कम से कम दो से तीन घंटे के लिए दाल को भिगोना है। ज़्यादा खाइए ना तो आधे घंटे के लिए गर्म पानी में भिगो दीजिए। और फिर एक से दो पानी से धो के लिया है। और फिर मिक्सचर जार में लेके एक इंच अदरक का टुकड़ा और एक हरी वाली मिर्ची, एक वाटी भर के दही ले रही हूँ। आप इसकी जगह पे पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ। पानी डालेंगे तो आधा नींबू का रस डाल दीजिए। इसको अच्छे से पीस के हम लोग बैटर हम लोग निकाल के लेंगे बाउल में। अच्छा फाइन पेस्ट बनाना है हम लोगों को। आपको ज़रूरत पर लगे तो और दही या पानी का इस्तेमाल कर सकते हो। उसमें का थोड़ा बैटर मैंने निकाल के लिया है। उसमें एक वाटी भर के छोटा मैंने बेसन डाला है, चने का आटा, और एक वाटी भर के दही का इस्तेमाल कर रही हूँ। साथ में थोड़ा सा नमक और शक्कर डाल रही हूँ। साथ ही साथ थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाएँगे। देखो, आप यहाँ पे जगह पे छाछ का भी इस्तेमाल कर सकते हो दही की जगह पे। दो वाटी छाछ डाल दीजिए। देखो, यहाँ पे मैंने एक वाटी भर के फिर से पानी डाला ना, उसके जगह पे दो वाटी छाछ, एक वाटी पहले छाछ डालिए, एक वाटी बाद में छाछ डालिए। इस तरह का घोल रेडी कर लेना है हम लोगों को। कंसिस्टेंसी देख लीजिए, ज़्यादा पतली भी नहीं होनी चाहिए, ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं। एक वाटी में दो वाटी पानी जैसा छाछ डालना है, या फिर दही डालना है, या फिर पानी डाल रहे हो तो नींबू का रस डाल दीजिए। पानी उबालने रख दिया है। ये एल्यूमिनियम का कढ़ाई तक काला ना पड़े, इसीलिए मैंने नींबू के छिलटे डाल दिए, बीच में स्टैंड लगा दिया है। एक थाली को अच्छे से तेल से ग्रीस करके लेंगे। तेल से ग्रीस की हुई थाली रहेगी ना, उसके बाद ये बैटर हम लोग को डायरेक्टली ले लेना है। सोडा इनो कुछ भी नहीं डालना है, ऐसे ही हम लोग को बैटर को फैला देना है। आप मोटा या पतला कैसा भी ये नाश्ता बना सकते हो, काफी हेल्दी टेस्टी नाश्ता लगता है। एक वाटी मूंग के दाल में, छोटी वाली एक वाटी मूंग दाल का पेस्ट था तो एक वाटी मैंने ये लिया था बेसन। नारियल ले रही हूँ ताज़ा, थोड़ा सा हरा धनिया ले रही हूँ, तीन से चार तीखा वाला मिर्ची ले रही हूँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा ले रही हूँ, साथ ही साथ थोड़े से मूंगफली के दाने ले रही हूँ मैं। स्वाद अनुसार नमक लेंगे हम लोग, नींबू का रस डालेंगे, आधे नींबू का रस का इस्तेमाल कर रही हूँ। साथ ही साथ इसका बीज ना पड़ जाए उस चीज का हम लोग को ध्यान रखना है, नहीं तो चटनी कड़वा हो सकता है। नींबू डालने से क्या होता है, चटनी का ग्रीन कलर बना रहता है, काला नहीं पड़ता है, इसीलिए नींबू का रस डालना है। थोड़ा सा पानी डालना है और पीस के लेना है। आप नींबू का रस नहीं डाल रहे हैं तो दो बर्फ के टुकड़े डाल दीजिए पानी की जगह पे और मिक्स कर लीजिए। चटनी हमारी बनके रेडी हो चुकी है। सभी नाश्ते के साथ ये चटनी अच्छी लगती है। साथ ही साथ पाँच मिनट के बाद हम देखेंगे वो स्टीमर खोल के। तब तक एक प्याज ले रही हूँ छोटा सा, साथ में कॉर्न ले रही हूँ थोड़े से, थोड़ा सा शिमला मिर्ची ले रही हूँ, थोड़ा सा गाजर ले रही हूँ और साथ ही साथ थोड़े से हम लोग हरा धनिया लेंगे।
सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। साथ में टमाटर थोड़ा सा ले रही हूँ। आप अपनी पसंद के कोई भी सब्ज़ियाँ इसमें ले सकते हो। थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ स्वाद अनुसार और साथ में ओरेगेनो डाल रही हूँ। थोड़ा सा चिली फ्लेक डाल रही हूँ। आपके पास पेरी पेरी मसाला तो वो भी डाल सकते हो। थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर डाल रही हूँ। अच्छे से मिक्स करके लेंगे। आप बड़े बच्चों के लिए या फिर बड़े लोगों के लिए बना रहे तो एक तीखा मिर्ची भी इसमें टुकड़ा करके डाल सकते हो। चाट मसाला भी थोड़ा सा ऐड कर सकते हो। काफ़ी चटपटा सा फीलिंग रेडी कर लिया एक। तब तक पाँच मिनट के बाद आप देखोगे ना तो ये अच्छे से स्टीम हो चुका है। इसको मैंने चेक कर लेना है, हाथ की मदद से चेक कर लेना है। देखो, हाथ पे चिपक नहीं रहा है मतलब अच्छे से स्टीम हो चुका है। अभी फिर से मैंने दूसरा रेसिपी के लिए मूंग दाल ली रही है, उसमें हल्दी पाउडर और हींग डाल रही हूँ थोड़ा सा। इस सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके लेंगे। इसमें थोड़ा सा मैं इनो डाल रही हूँ। देखो, इनो डालने के बाद अच्छे से मिक्स करके लेंगे। मिक्स हो जाएगा ना बैटर, उसके बाद एक मैंने ग्रीस ग्रिल पैन लिया इस तरह से। हम लोग ये सैंडविच बना रहे हैं, बिगर ब्रेड का, मूंग दाल का सैंडविच। इसके लिए मैंने सबसे पहले ये पैन को गर्म कर लिया है और उसको तेल लगा के अच्छे से ग्रीस करके लेना है। थोड़ा ज़्यादा तेल लगाना, नहीं तो क्या होता है, चिपक जाता है। इसीलिए ब्रश की मदद से इतना ज़्यादा भी नहीं लगेगा, एक चम्मच के आसपास हार्डली लगेगा। और एक चम्मच में ये नाश्ता बन के रेडी हो चुका रहेगा। अभी बैटर फैला के हो गया ना, फिर हमने स्टफिंग जो रेडी की थी ना सारी सब्जियों के साथ, मसालों के साथ, वो स्टफिंग हम लोग इसके बीच में रख देंगे। देखो इस तरह से फैला देना है हम लोगों को। और ये सैंडविच इतनी मस्त लगती है ना बिगर ब्रेड की होते हुए भी, बच्चों को टिफिन बॉक्स में या फिर मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में, रात के डिनर में या दोपहर के लंच में कभी भी दे सकते हो। अभी उस स्टफिंग को मैंने इस तरह से कवर करके ले रही हूँ, जिससे क्या होगा तवे पे चिपकेगा नहीं। आप चाहिए ना तो सादे तवे पे भी ये नाश्ता बना सकते हो, मगर इस तरह से उनको शेप देख के बच्चों को खाने का मन हो जाता है। इसको ढक के मैंने पकने दिया है। तब तक हमारा पहला वाला नाश्ता जो है वो रेडी हो चुका है। उसको मैं कटर की मदद से कट करके दिखा रही हूँ। देखो इस तरह से हम लोग की लंबी पट्टी बन गई है। इसको खांडवी के तरह मैं गोल गोल शेप दे रही हूँ। खांडवी जनरली सिर्फ बेसन के आटे की बनती है, मगर ये मूंग दाल और बेसन से मिक्स किया हुआ खांडवी भी बहुत टेस्टी लगता है। और खांडवी से थोड़ा सा मैंने मोटा रखा है, आप चाहिए तो पतला भी रख सकते हो, मगर इस तरह से मोटा रखेंगे तो भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। उसको मैंने साइड में रख दिया है। अभी हमने सेकेंड रेसिपी जो ये की थी ना मूंग दाल टोस्ट, उसको हम लोग को एक तरफ से पक चुकी है। लो फ्लेम पे मैंने पाँच मिनट के लिए पकाया है। पाँच मिनट के बाद ऊपर का लेयर जो है वो ड्राई होने लगेगा, दिखने लगेगा। उसके बाद हम लोग को इसको पलट के दूसरी ओर से सेकने लेना है। तब तक एक तड़का रेडी कर रही हूँ। थोड़ा सा तेल गरम करके लिया है, उसमें थोड़े सा राई के दाने डाल दिए, थोड़ा सा जीरा डाल रही हूँ, चार पांच कड़ी पत्ता डाल रही हूँ, थोड़ी सी हींग डाल रही हूँ और थोड़ा सा सफ़ेद तिल डाल रही हूँ। ये तड़का हमने जो ये खांडवी मूंग दाल की रेडी की है ना, उसके ऊपर डाल देंगे। काफ़ी सुपर सॉफ्ट बन के रहती है ये खांडवी भी और बहुत टेस्टी लगती है। एक बार इस तरह से खांडवी बना के ज़रूर ट्राई करना। और ये खांडवी बनने हार्डली पाँच मिनट का टाइम लगता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। आपने देखा रहेगा ना, स्टीमर में चार पाँच मिनट स्टीम होने देना है, बस बैटर को बनने तो आपने भी देखा टाइम नहीं लगता है, क्योंकि ज़्यादा भिगोना नहीं है, ना ही पीसने की ज़्यादा झंझट है, एकदम फटाफट बन जाएगा। तब तक हमारी ये मूंग दाल टोस्ट सैंडविच भी दूसरी ओर से पक चुकी है। देखो, दोनों तरफ़ से अलटते पलटते मैंने शेक ली है। ये सैंडविच को भी हम लोग निकाल के लेंगे प्लेट में। इस तरह से हमने दो नाश्ते रेडी कर लिए मूंग दाल के। बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में, मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में, इवनिंग स्नैक्स में, रात के डिनर में, या फिर मेहमान भी आ जाए, उनको भी आप ये सर्व कर सकते हो। काफ़ी हेल्दी टेस्टी ऑप्शन है ये। देखो, अभी इसको मैंने कट करके बताती हूँ। ऊपर से एकदम क्रिस्पी बनी है और अंदर से सॉफ्ट रहती है और चटपटा सा फीलिंग भी आता है। हम लोग ने जो मसाला भरा है ना इसमें सब्जियों का वो। अभी मैंने बैटर, बचे हुए बैटर से तीसरी रेसिपी बना रही हूँ। गाजर, शिमला मिर्ची, टमाटर और कोथमीर, इतनी चीज़ें ले रही हूँ। साथ में थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल रही हूँ और सभी चीज़ों को बैटर के साथ मिक्स करके लेंगे। अपनी पसंद की कोई भी सब्ज़ी आप इसमें ऐड कर सकते हो और ना हो तो बिगर सब्जियों भी ये नाश्ता बना सकते हो। मस्त हमारा ये बन के रेडी हो चुका है बैटर। इसमें सोडा इनो कुछ भी नहीं डालना है। अभी थोड़ा सा तेल गरम करके लिया है, उसमें मैंने राई के दाने थोड़े से डाल दिए, थोड़ा सा जीरा डाल रही हूँ और साथ ही साथ थोड़े से तिल डाल रही हूँ। और हम लोग क्या करेंगे, अभी जो बैटर था ना रेडी किया हुआ, वो एक से दो चम्मच जितना हम लोग को डालना है। और एक भी नाश्ता आप देखोगे ना, पाँच से सात मिनट का टाइम ही लगेगा नाश्ता बनने, उसे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अभी ढक के मैंने कम से कम तीन से चार मिनट के लिए इसको पकने दिया। ऊपर से ड्राई ना हो जाए तब तक आपको पकाना है। आप चाहिए तो बड़ी कढ़ाई वगैरह में भी इसको बना सकते हो, मगर छोटा शेप देख के बच्चों को बहुत पसंद आता है, इसलिए मैंने इसमें बनाया। और ये पक भी फटाक से जाता है इतने छोटे बर्तन में। ये देखो, अलटते पलटते मैंने इसको सेक लिया है। और आपको दूसरी बार ढक के नहीं पकाना है। ढक के पकाएँगे तो क्या हो जाएगा, अंदर से ये ऊपर से नरम हो जाएगा, अंदर से तो पक ही गया रहेगा, ढक के पकाया रहेगा ना, इसीलिए। देखो मस्त हमारा नाश्ता बन के रेडी है।